हेलो welcome back स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Golden Bizz की इस खास वीडियो में। जी हाँ, भारत के साथ में बेबुनियाद विवाद खड़ा करने और जानलेवा बीमारी को बनाने वाले चीन को भारत ने एक और बड़ा झटका दे दिया है। यहाँ पर बड़ी खबर है कि चीन पर भारत की बड़ी कार्रवाई, इंपोर्टेड एलईडी सामानों पर दिया जोरदार झटका। जी हाँ, चीन लगातार भारत के साथ में सैन्य तनाव खड़ा करते जा रहा है। पूरी दुनिया जानती है कि चीन अपनी विस्तारवादी नीति से कई देशों को गिरा चुकी है और चीन भारत को भी घुटनों पर लाना चाहती है, लेकिन अब भारत मुंह तोड़ जवाब देगा। भारतीय सेना चीन को सीमा पर जवाब दे रही है, तो वही अब चीनी कंपनी और चीनी सरकार को भारत सरकार और देशवासी जवाब दे रहे हैं। वही पिछले कुछ महीनों से लगातार चीनी कंपनियों को भारत सरकार ने बाहर का रास्ता दिखा दिया, तो वहीं कई सारे चीनी उत्पादन, चीनी टेलीविज़न, तो वहीं चीनी एप्लीकेशन को भारत में प्रतिबंध कर दिया। पूरी दुनिया की मशहूर गेम्स और एप्लीकेशन को भारत ने बाहर का रास्ता दिखा दिया है। वहीं भारत ने चीन को एक और सबक सिखाने की तैयारी कर दी है। अब देश में इंपोर्ट होने वाले एलईडी उत्पादन की जांच होगी। भारत सरकार चीन से होने वाले इंपोर्ट पर लगाम लगाना चाहती है। ये उसी दिशा में उठाया गया मोदी सरकार का एक सख्त कदम माना जा रहा है। वहीं वाणिज्य मंत्रालय के मुताबिक देश के बड़े बंदरगाह जैसे कि कांडला, पारादीप, कोची, मुंबई जैसे पोर्ट पर इंपोर्ट होने वाले एलईडी प्रोडक्ट की जांच के आदेश दे दिए हैं। इसके लिए director general of foreign trade यानी कि डीजीएफटी ने एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। दरअसल चीन भारत में नकली और नुकसानदायक सामान बेचता है, जो कि भारतीय मानक के अनुसार बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है और ऐसे उत्पादन को रोकने के लिए सरकार ने बड़ी कार्रवाई की है, जिसके मुताबिक चीन या दूसरे देशों से आने वाले एलईडी उपकरणों की जांच होगी और अगर उत्पादन का आयात भारतीय नियमों के उल्लंघन से किया गया है तो उस पर बड़ी कार्रवाई की जाएगी। कई जानकारों की माने तो सरकार ऐसे एलईडी उपकरण पर प्रतिबंध भी लगा सकते हैं। कई सारी चीनी कंपनियों को इससे बड़ा झटका लग सकता है। अनुमान के मुताबिक चीनी कंपनियों को करोड़ों अरबों का नुकसान होगा। अगर आप भी चाहते हो कि भारत भी दुनिया भर का सबसे तेजी से उभरता हुआ देश बने तो नीचे कमेंट करके जय हिंद वंदे मातरम जरूर लिखे।